Welcome to Pawni Study Point. आज Day 7 की सीरीज़ में हम पढ़ेंगे to find cube root of any number. Cube root निकालने के लिए भी दो फॉर्म्स होती हैं, सेम एज स्क्वायर रूट। पहली जो फॉर्म है आपकी वो है परफेक्ट क्यूब की और दूसरी जो है वो है आपकी नॉन परफेक्ट की। इस वीडियो में हम सीखेंगे perfect cube root किसी भी नंबर का कैसे निकालेंगे। तो परफेक्ट से आप क्या समझते हैं? Cube root of 729, cube root of 27, cube root of 64, cube root of 512, ये सब आपके क्या हैं? परफेक्ट क्यूब्स हैं। तो cube root 729 is 9, 27 is 3, 64 is 4 and 512 का क्यूब रूट 8। तो इसी तरीके से कोई बड़ी से बड़ी डिजिट हो उसको आप कैसे निकालोगे, उसको आपको बेसिक चीज़ आनी चाहिए, वो है 1 से लेके 10 तक के क्यूब्स। अगर आपको 1 से लेके 10 तक के क्यूब्स आते हैं तो आप बहुत आसानी से इसको निकाल सकते हो। तो आइए देखते हैं इसके क्यूब्स। 1 का क्यूब, 2 का क्यूब, 3 का क्यूब, 4 का क्यूब, देन 5 का क्यूब, 6 का क्यूब, 7 का क्यूब, 8 का क्यूब एंड 9 का क्यूब एंड 10 का क्यूब। करेक्ट। अब 1 का cube is 1, 8, 27, 64, 125, 216, 343, 512, 729 and 1000। Correct. अब इन क्यूब जो दिए हैं 1 से 10 तक, आप इसमें क्या नोटिस कर रहे हो कि जब 1 का क्यूब मैंने कहा तो वैल्यू यूनिट प्लेस पे 1 ही आ रही है, जब मैं 2 का क्यूब कह रही हूँ तो 8 आ रही है, और जब मैं 3 का क्यूब कह रही हूँ तो 7 आ रही है। बाकी कहीं पे भी देखो, और इसके, अ, रिवर्स में भी यही हो रहा है कि 2 का क्यूब कर रही हूँ तो यूनिट प्लेस पे वैल्यू 8 आ रही है, जब 8 का क्यूब कर रही हूँ तो यूनिट प्लेस पे वैल्यू 2 आ रही है, जब 3 का क्यूब कर रही हूँ तो 7 आ रही है, और जब 7 का क्यूब कर रही हूँ तो 3 आ रही है। तो इन दोनों एक्सेप्शन केसेस को छोड़ के बाकी आप कहीं पे भी देखो, इनको अगर आप छोड़ दो और बाकी कहीं पे भी देखो तो वैल्यू हर जगह आपको सेम दिखेगी। जैसे 1 का क्यूब में यूनिट प्लेस पे वैल्यू 1, 4 का क्यूब पे यूनिट प्लेस पे वैल्यू 4, 5 का क्यू-, क्यूब पे यूनिट प्लेस पे वैल्यू 5, 6 का क्यूब पे 6, 9 के क्यूब पे 9 और 10 का क्यूब तो 1000। ठीक। तो अगर आपको ये कॉन्सेप्ट याद है कि केवल 2 से 8 और 3 से 7 आने जाने पे वैल्यूज़ चेंज हो रही हैं, बाकी सब पे यूनिट प्लेस की वैल्यू आपकी क्यूब निकाल के सेम आ रही है। ये कॉन्सेप्ट अगर आपने समझ लिया तो आप किसी भी बड़ी से बड़ी डिजिट, चाहे वो 6 डिजिट हो चाहे वो 5 डिजिट हो, आप आसानी से निकाल सकते हो। अब हम एग्जाम्पल लेंगे पहले 3 डिजिट से। तो मैंने ले लिया सपोज सेवन ट्वेंटी नाइन ठीक है? जब मैंने सेवन ट्वेंटी नाइन लिया तो अब आप इसमें पहला स्टेप जो करोगे वो होगा ये कि आप यूनिट प्लेस देखोगे। यूनिट प्लेस आपकी कितनी दे रखी है? नाइन दे रखी है। नाइन का मतलब क्या है? नाइन का मतलब है मेरे को पता है वन से लेकर टेन तक में कोई भी डिजिट जो है उसकी यूनिट प्लेस से चेंज नहीं होती। कितनी डिजिट्स को छोड़ के, मतलब सिर्फ टू जो है एट में इंटरचेंज होता है और एट टू में होता है, थ्री जो है आपका सेवन में होता है और सेवन थ्री में होता है। क्या इसके अलावा कोई भी आपकी वन है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, नाइन है, ये कोई भी डिजिट चेंज होती है? नहीं होती। तो नाइन कहाँ आ रहा है? यहाँ आ रहा है, मतलब इसकी डिजिट चेंज नहीं होगी। आंसर में हमने नाइन तो सीधा सीधा लिख दिया। अब इनसे क्या करना है? सेकेंड स्टेप जो है ना वो हमारा ये है कि हमको जो डिजिट का क्यूब रूट पूछा है उसमें से यूनिट प्लेस से ये निकाल के बाकी की तीन डिजिट्स जो होंगी, बची हुई तीन डिजिट्स, जैसे अगर चार है तो चारों नहीं काटनी है, सिर्फ थ्री डिजिट्स को हमको काट देना है लास्ट की। तो यहाँ तो तीन ही डिजिट ही हैं तो हमने तीनों काट दी। क्या आप कोई डिजिट बची? नहीं बची। तो क्या आपको कोई और आंसर की है? आपका आंसर तो आ गया, यस, नाइन का क्यूब ही तो होता है सेवन ट्वेंटी नाइन, अभी पहले बताया था। तो ये आपका आंसर आ गया। अब देखो और देखो, बड़ी डिजिट देखोगे तो ज़्यादा अच्छे से समझोगे। फॉर एग्जाम्पल मैंने ले लिया थ्री थ्री सेवन फाइव का क्यूब रूट आपको निकालना है। आपने क्या कहा था? मैंने आपको कहा था कि आपको यूनिट प्लेस देखनी है, तो फाइव, फाइव का आप याद करो, फाइव पे कोई चेंज होता है? नहीं होता, तो आपने फाइव को एज इट इज़ लिख दिया। फिर मैंने क्या कहा था? फिर मैंने कहा था कि ये जो थ्री सेवन फाइव है ना, मतलब जो तीन डिजिट्स हैं वो तो हम काट देंगे, तो ये हमने काट दी। अब ये थ्री बचा है खाली यहाँ, इस थ्री को क्या करोगे? अपने परफेक्ट क्यूब्स याद करो वन से टेन के, इसीलिए बोल रही हूँ वन से टेन क्यूब रूट्स, क्यूब्स तो आपको आने ही चाहिए। तो अब ये थ्री कहाँ लाई कर रहा होगा? ऑब्वियसली ये वन का क्यूब वन और टू का क्यूब एट, इन दोनों के बीच में कहीं ये थ्री लाई कर रहा होगा, राइट। तो हम स्क्वायर वाले में भी क्या करते थे, छोटी डिजिट को कंसिडर करते थे, यहाँ पे भी सेम हम छोटी ही डिजिट को कंसिडर करेंगे यानी वन को, तो बस वन लिख दो। Fifteen is the cube root of three three seven five. अगर आप कैलकुलेटर से निकालो फिफ्टीन का क्यूब तो देखो इसकी वैल्यू थ्री थ्री सेवन फाइव ही आएगी। I hope आपको अब समझ में आया हो। अभी भी नहीं आया तो एक और एग्जाम्पल लो। फॉर एग्जाम्पल मैंने ले लिया नाइन टू सिक्स वन। ये तो अभी फोर डिजिट की बात हो रही है, अभी हम फाइव डिजिट भी पढ़ेंगे और भी पढ़ेंगे ताकि हम अच्छे से इस कॉन्सेप्ट को समझ जाएं और आगे आपके हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये आपको यूज़फुल हो। तो नाइन टू सिक्स वन में देखो यूनिट प्लेस पे क्या है, वन है। क्या वन पे कोई चेंज होता है? नहीं होता, तो मैंने वन को एज इट इज़ उतार दिया। फिर सेकंड स्टेप था कि हम तीन डिजिट्स को तो काट देंगे, तो हमने काट दी। अब बचा क्या, नाइन बचा। तो वन का क्यूब आपका क्या होता है, वन होता है। टू का क्यूब आपका एट होता है और थ्री का क्यूब आपका ट्वेंटी सेवन होता है। तो ये नाइन कहाँ एग्जिस्ट कर रहा है? ऑब्वियसली टू और थ्री के बीच में कहीं ना कहीं नाइन एग्जिस्ट कर रहा है। तो आप छोटी डिजिट लोगे या बड़ी डिजिट लोगे? ऑब्वियसली आप क्या लोगे? छोटी डिजिट कंसिडर करोगे, यानी टू। तो टू आ गया। ट्वेंटी वन का क्यूब चेक करो, ट्वेंटी वन का क्यूब कितना है? ऑब्वियसली ट्वेंटी वन का जो क्यूब आपका आ रहा है ना, वो आ रहा है nine two six one. You can check. अब आप अपनी डिजिट लीजिए किसी भी परफेक्ट क्यूब की और निकालिए क्यूब रूट, डेफिनेटली आपको यही आंसर मिलेगा। मैंने कुछ क्वेश्चंस करे भी हुए हैं, उसको भी देख लेते हैं। देखो पहले यहाँ पे क्लियरली दिया भी हुआ है कि कैसे हमने परफेक्ट क्यूब्स लिखे वन से लेके टेन तक, और इतने से कॉन्सेप्ट को बस तैयार रखा कि मतलब टू जो है वो एट में चेंज हो जाएगा और थ्री सेवन में। बाकी सारी वैल्यूज़ जो हैं वो यूनिट प्लेस की सेम हो रही हैं जो जिसका भी हम क्यूब निकाल रहे हैं। तो अब हम देखते हैं इसका और। फॉर एग्जाम्पल देखो यहाँ मैंने ले रखा है one nine six eight three और three nine three zero four. तो इसको भी एक एक करके सॉल्व करके बताती हूँ। जैसे मैंने लिया one nine six eight three, अब ये फाइव डिजिट में है, ठीक है। इसमें भी सेम काम, हम क्या देखेंगे, हम यूनिट प्लेस देखेंगे और यूनिट प्लेस देखी मतलब थ्री। क्या थ्री से कोई चेंज होता है? याद करो, क्या थ्री से कोई चेंज होता है? यस, जब टू से चेंजिंग होती है तो एट होता है और थ्री से जब होती है तो क्या होता है, सेवन होता है। तो हम थ्री पे क्या लिख सकते हैं, सेवन लिख सकते हैं। समझ में आया? अब हम सेकेंड स्टेप क्या था कि हम तीन डिजिट्स को तो काट देंगे, वन टू थ्री, इनको तो मैंने काट दिया। अब बचा क्या, नाइनटीन बचा। तो नाइनटीन देखो, वन का क्यूब इज वन, टू का क्यूब इज एट, थ्री का क्यूब इज ट्वेंटी सेवन. तो टू का क्यूब होता है एट और थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन। तो ये नाइनटीन आपका कहाँ लाई करेगा, एट और ट्वेंटी सेवन के बीच में। तो आप छोटी डिजिट कंसिडर करोगे या बड़ी डिजिट को कंसिडर करोगे? ऑब्वियसली आप छोटी डिजिट को कंसिडर करोगे, यानी कि टू को। तो अब आप ट्वेंटी सेवन का क्यूब चेक कर लीजिए, आपको जो क्यूब रूट मिलेगा वो यही मिलेगा। तो twenty seven is the cube root of one nine six eight and three. देखो ये सॉल्व भी होगा आगे, ये देखो सेम चीज़ मैंने एक्सप्लेनेशन पे भी आपको लिख के भी दी है कि one nine six eight three आपको दिया है, थ्री आपकी यूनिट प्लेस पे है तो थ्री को चेंज करके आप सेवन लिख सकते हो। तीन डिजिट्स आपने काट दी तो आपके पास बचा सिर्फ नाइनटीन। ये जो नाइनटीन है ये कहाँ लाई करेगा, ये टू का cube is equal to eight and three का cube is equal to twenty seven पे लाई करेगा इनके बीच। तो टू को आप कंसिडर करोगे या थ्री को? ऑब्वियसली मैं किसी भी स्मॉलेस्ट वैल्यू को कंसिडर करती हूँ, इसलिए मैंने टू को कंसिडर किया और यहाँ मेरा इस क्यूब रूट जो है इस नंबर का निकल आया, that is twenty seven. Second जो है वो है three nine three zero four.
इसको भी देखना चाहते हो तो आओ इसको भी देख लेते हैं। Three nine three zero four, आप कोई भी डिजिट उठाइए, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ ताकि आप खुद से जब डिजिट उठाओगे ना और खुद से करोगे तो आपको जल्दी ये कॉन्सेप्ट आएगा। तो देखो यहाँ पे हम क्या देखेंगे, यूनिट प्लेस देखेंगे, फोर, फोर की यूनिट प्लेस पे फोर ही आता है, राइट। तीन डिजिट मैंने काट दी, अब जल्दी जल्दी याद आएगा करना, एक बार कॉन्सेप्ट समझने की बस बात होती है। तीनों डिजिट्स मैंने काट दी, यहाँ आया थर्टी नाइन, ठीक है। थर्टी नाइन पे देखो थ्री का क्यूब क्या होता है, ट्वेंटी सेवन होता है, फोर का क्यूब क्या होता है, सिक्सटी फोर होता है। तो थर्टी नाइन आपका इन दोनों के बीच ही कहीं लाई कर रहा होगा। तो ये ब-, छोटी डिजिट है, ये बड़ी डिजिट है, तो हम किसको कंसिडर करेंगे, हम छोटी को करेंगे। तो हमने थ्री को किया, तो thirty four is the cube root of three nine three zero four. ऐसे ही आप किसी भी नंबर को लो, आप देखो आंसर इसका यही आएगा। आई होप आपको मेरा कॉन्सेप्ट perfect cube root निकालने का समझ में आया हो। नेक्स्ट वीडियो में I will upload non perfect cube root of any number, उसको भी आप समझोगे और आपको वो कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो और मेरा कॉन्सेप्ट अच्छा लगा हो तो like, share and subscribe. Thank you.